Hello everyone, I welcome you all to ixamBee. जैसे कि आप सभी को पता ही है कि हमारे इस चैनल पे SSC MTS 2022-23 के लिए आपके लिए एक तरीके से यह यूट्यूब पे बैच है, 20 दिन का भी वर्तमान में चल रहा है, जहां पे हम आपको हर सब्जेक्ट के लिए वन बाय वन आपको क्लासेस दे रहे हैं। तो उसी कड़ी में आज मैं आपके लिए लेके आया हूं Indian Geography, जिसमें हम लोग आज पढ़ेंगे जनरल इंट्रोडक्शन। ठीक है, मैं आपको यहाँ पे geography पढ़ाने का ट्राई करूंगा और यहाँ से वो सारी की सारी चीजें जो आपके एमटीएस एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण है और जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं, उन सारे कॉन्सेप्ट्स को यहाँ पे लाने का ट्राई करूंगा और बीच बीच में आपसे क्वेश्चंस पूछता रहूंगा ताकि आपकी प्रैक्टिस भी होती रहे कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं और आप कितना पढ़ रहे हैं यह भी आपको पता लगता रहे। चलिए शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए। चलो, जैसे कि आपको मैंने बताया कि हम लोग Indian Geography पढ़ रहे हैं। पहले एंशिएंट हिस्ट्री और मेडिवल हिस्ट्री के लेक्चर्स विक्रम सर के द्वारा ऑलरेडी यहाँ पे पढ़ा दिए गए हैं। आज हम पढ़ेंगे यहाँ पे Indian Geography. ये आपके सामने है क्या, विश्व का मैप। अब जैसे कि टॉपिक आपको पता चल ही गया है क्या हमारा इंट्रोडक्शन है, जनरल इंट्रोडक्शन है। तो यहाँ पे आज के इस टॉपिक में हम लोग इंट्रोडक्शन की बात करेंगे, जहां पे भारत के बारे में और कुछ विश्व के बारे में और कुछ चीजें जैसे Latitudes और Longitudes होती हैं, अक्षांश और देशांतर। यहाँ से कुछ क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं। बॉर्डरिंग कंट्रीज हमारे देश की, पड़ोसी देश कौन कौन से हैं, सीमा जिनके साथ लगती है वह देश कौन कौन से हैं, यहाँ से कुछ क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो इनको ही पढ़ने का ट्राई करेंगे। ठीक है, आपको सामने दिख रहा होगा कौन सा, हमारे पूरे विश्व का मैप। एक तरीके से यह पूरी पृथ्वी है। पृथ्वी आप सभी को पता है कैसी है, गोल है। लेकिन अब यहाँ पे चौकोर क्यों दिख रही है, क्योंकि इस गोल पृथ्वी को, अब पृथ्वी गोल कैसी है, इस तरीके से है। तो हमने पढ़ने के लिए, पढ़ने के मकसद से, अध्ययन करने के मकसद से इसको हम लोगों ने इस तरीके से खोल दिया है ताकि हम लोग उसको एक सरफेस पर ला सके और उसको पढ़ सके। ठीक है, तो ऐसी दिख रही है, लेकिन है कैसी, एक्चुअली इस तरीके से गोल है। तो जो आपको इस तरफ का इलाका दिख रहा है ये वाला, और इस तरफ का जो एरिया दिख रहा है ये वाला, ये दोनों कहीं ना कहीं बेसिकली पीछे जाके मिल जाएंगे। तो ये गोल कैसी रहेगी, ऐसी रहेगी। ठीक है, बस पढ़ने के मकसद से हमको इसको मैप में दिखाने के मकसद से इसको क्या कर दिया गया है, टू डी फिगर में ला करके इसको एक आयताकार बॉक्स में लेके आया गया है। ठीक है, तो ये और ये इलाके दोनों सेम है। अब जब आप इस पूरी पृथ्वी को देखते हैं या पूरे विश्व के मैप को देखते हैं तो आपको यहाँ पे दो चीजें दिखाई देंगी। अब वो दो चीजें क्या है, या तो आपको यहाँ पे ब्लू कलर दिखाई देगा जो कि बेसिकली क्या है, पानी है, और दूसरा आपको ये दिखाई देंगे जो कि बेसिकली क्या है, जमीन है, लैंड है। ठीक है, तो पूरे के पूरे पृथ्वी में क्या है, या तो पानी है या फिर वहां पे भूमि है या लैंड है। अब इस पूरी की पूरी भूमि को इंसानों ने क्या किया, बेसिकली इसमें बाउंड्रीज बना दी कि यहां से यहां तक की बाउंड्री ये है, वहां से वहां तक की बाउंड्री वो है, और उनको अलग अलग नाम दे दिए गए। तो इस पूरी की पूरी लैंड या भूमि को हम लोगों ने अलग अलग हिस्सों में बांट दिया है नाम दे करके, और उन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्टिनेंट्स बोलते हैं, यानी कि महाद्वीप बोलते हैं। क्या बोलते हैं हिंदी में, महाद्वीप, और इंग्लिश में बोलते हैं उसको कॉन्टिनेंट। ठीक है, तो पूरे की पूरी पृथ्वी को अध्ययन करने के मकसद से इस भूमि को हम लोगों ने क्या किया है, अलग अलग भागों में विभाजित कर दिया है बाउंड्रीज को तय करने के लिए। तो इस भूमि की जो बाउंड्रीज हैं अलग अलग, उन, उनको क्या बोलते हैं हम लोग? कॉन्टिनेंट्स यानी कि महाद्वीप बोलते हैं। और इसी तरीके से जो पानी है इसको भी पढ़ने के मकसद से, बाउंड्रीज बनाने के मकसद से इसकी भी अलग अलग बाउंड्री बना करके इसको अलग अलग भाग में विभाजित किया गया है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? महासागर यानी कि ओशियन बोलते हैं। तो पानी को विभाजित किया गया तो उसको क्या बोला गया? ओशियन। लैंड यानी कि भूमि को विभाजित किया गया तो उसको क्या बोला गया? महाद्वीप बोला गया। आई होप आपको इतनी बात तो समझ में आई होगी। चलो आगे बढ़ते हैं अब इसमें। अब जब मैंने आपको बताया कि इसको विभाजित किया गया है तो लैंड जो विभाजित की गई तो महाद्वीपों में की गई, तो उनके नाम भी रखे गए। तो उन महाद्वीपों के नाम क्या क्या हैं मैं आपको बताता हूं, वन बाय वन चलते हैं। सबसे पहले हम उस महाद्वीप को देखते हैं जो हमारा भारत जिस महाद्वीप में है और जिस जमीन पे है। हमारा भारत कहाँ पे है? ये हमारा है इंडिया। अब इंडिया जिस जमीन, जिस द्वीप पे है, जिस महाद्वीप में है, इस महाद्वीप को क्या बोलते हैं हम लोग? एशिया महाद्वीप बोलते हैं। तो जो ये वाला इलाका आपको दिख रहा है ना, ये वाला, इस पूरे के पूरे इलाके को क्या बोलते हैं हम लोग? इस लैंड को, इसको बोलते हैं एशिया महाद्वीप। क्या बोलेंगे इसको? एशिया। पता ही होगा, लिखने की जरूरत नहीं है, अगली स्लाइड में लिखा हुआ है। और हाँ, इसकी पीडीएफ आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलेगी। आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे, वहां पे आपको लिंक मिलेगा पीडीएफ का, वहां पे जाकर के आप डाउनलोड कर लो। अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो हिंदी में पढ़ लो उसको, इंग्लिश के हैं तो इंग्लिश में पढ़ लो। और वीडियो में मैं आपको दोनों भाषाओं हिंदी और इंग्लिश में वर्ड्स बताऊंगा ताकि आपको पढ़ने के लिए ईजी हो। ठीक है, तो ये कौन सा रहेगा आपका? एशिया। अब आप जैसे ही एशिया से ऊपर आते हैं तो जो आपको ये वाला इलाका दिख रहा है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं यूरोप। इसको क्या बोला जाएगा? यूरोप। उसके बाद जब आप लोग यहाँ पे आएंगे तो जो आपको ये वाला इलाका दिख रहा है, इसको क्या बोलेंगे हम लोग? अफ्रीका। कहाँ लिखूं? यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे हम लोग? अफ्रीका महाद्वीप। अब अफ्रीका कोई एक देश नहीं है, अफ्रीका एक पूरा पूरा महाद्वीप है जिसमें बहुत सारे देश आते हैं। उनमें से एक देश है साउथ अफ्रीका, जो सबसे नीचे है, ठीक है। तो अफ्रीका पूरा का पूरा एक कॉन्टिनेंट यानी कि एक महाद्वीप है। तो ये क्या रहेगा आपका? अफ्रीका। तो तीन महाद्वीप कौन कौन से? एक एशिया, एक यूरोप और एक अफ्रीका। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो ये आपका पूरा का पूरा क्या है? अमेरिका कॉन्टिनेंट है, ठीक है। ये क्या है? पूरा का पूरा अमेरिका कॉन्टिनेंट है, जिसमें हम ऊपर वाले को क्या बोलते हैं? इसको, इसको बोलते हैं नॉर्थ अमेरिका, क्योंकि ऊपर का जो इलाका होता है क्या होता है? उत्तरी होता है, तो इसको क्या बोलते हैं? उत्तरी अमेरिका। तो जो ऊपर के देश हैं जहां पे आपको कनाडा, यूएसए, मैक्सिको देखने के लिए मिलते हैं, तो इसको बोलते हैं हम लोग उत्तरी अमेरिका। और नीचे वाला इलाका क्या कहलाता है हमेशा? दक्षिण यानी कि साउथ कहलाता है। और तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? दक्षिण अमेरिका। क्या बोलेंगे इसको? दक्षिण अमेरिका, ठीक है। ये हो जाएगा आपका दक्षिण अमेरिका। तो कौन कौन से कॉन्टिनेंट देखे हमने? सबसे पहले एशिया, उसके बाद यूरोप, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका यानी कि उत्तरी अमेरिका और साउथ अमेरिका यानी कि दक्षिणी अमेरिका। आई होप आपको समझ में आया होगा। इसके अलावा जब आप लोग यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक महाद्वीप दिखेगा, ये लैंड दिखेगी, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑस्ट्रेलिया। लेकिन ऐसा बिल्कुल शत प्रतिशत सच नहीं है, क्योंकि इस महाद्वीप का नाम ऑस्ट्रेलिया नहीं है। जब आप लोग बचपन से पढ़ते चले आ रहे होंगे आपने इसको ऑस्ट्रेलिया पढ़ा होगा, क्योंकि इस पूरे महाद्वीप की सबसे बड़ी कंट्री, इस पूरे महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है, ये ऑस्ट्रेलिया है। इसलिए इसको जनरली ऑस्ट्रेलिया इस महाद्वीप को बोल देते हैं पढ़ने के लिहाज से, जनरली बच्चों को समझाने के लिए। लेकिन ये ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ये कौन सा महाद्वीप है, इसको बोलते हैं ओशिनिया महाद्वीप, O C E A N I A, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है, ओशिनिया महाद्वीप, इसको बोलेंगे ओशिनिया महाद्वीप। अब कितने महाद्वीप हो गए, छह, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और ओशिनिया। इसके अलावा एक और महाद्वीप है जो आपको इस मैप पे दिख नहीं रहा है, लेकिन इसके नीचे है, जहां हमेशा बर्फ रहती है, क्योंकि पोलर साइड में आता है, ध्रुवों की साइड में आ जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, नीचे इसके जो है उसको बोलते हैं अंटार्कटिका। उसको क्या बोला जाएगा, अंटार्कटिका महाद्वीप बोला जाएगा, ठीक है। तो कितने महाद्वीप होंगे टोटल, सात महाद्वीप होंगे, समझ रहे हैं। तो टोटल महाद्वीप कितने हो गए, सात हो गए, आपको यहाँ पे दिखा दिए हैं। इसके अलावा अब मैं आपको ओशियंस दिखाता हूं कि महासागर कौन कौन से हैं यहाँ पे, ठीक है। चलो अब ओशियंस को देखते हैं। तो ये जो पानी दिख रहा है आपका, इन्हीं पानी को विभाजित किया गया, जिसको बोला गया ओशियन यानी कि महासागर। स्टार्ट करते हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बोला था, पृथ्वी पूरी की पूरी गोल है, ये ऐसे चौकोर नहीं है, ऐसे आयताकार नहीं है। अब पूरी की पूरी पृथ्वी गोल है तो वो वाला इलाका और ये वाला इलाका सेम है, मतलब पीछे जाकर कहीं ना कहीं मिल जाते हैं आपस में। तो इसीलिए आपको पैसिफिक ओशियन यहाँ पे भी दिखेगा, पैसिफिक ओशियन यहाँ पे भी दिखेगा। अब आप ये मत बोलना कि पैसिफिक ओशियन या प्रशांत महासागर दो जगह है, दो जगह नहीं है, ये एक ही जगह है, बस आपको मैप खोल के दिखाया गया है, इसलिए आपको दो जगह दिख रहा है। तो पैसिफिक ओशियन सबसे पहला ओशियन यानी कि प्रशांत महासागर बोलते हैं इसको, ठीक है। पहला महासागर कौन सा, प्रशांत महासागर। उसके बाद इधर आ जाओ हमारे भारत में, इसके नीचे जो आपको पानी दिख रहा है इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इंडियन ओशियन। भारत के नीचे का जो है इसको क्या बोला जाएगा, इंडियन ओशियन यानी कि हिंद महासागर बोला जाएगा। सबसे पहले पैसिफिक ओशियन, फिर इंडियन ओशियन यानी कि हिंद महासागर। उसके बाद अब आप और लेफ्ट में आओगे तो यहाँ आपको जो महासागर दिख रहा है ये वाला, इसको क्या बोला जाता है, अटलांटिक ओशियन। लिखा हुआ है यहाँ पे अटलांटिक ओशियन। क्या बोला जाएगा इसको, अटलांटिक ओशियन। तो कौन कौन सा हो गया, एक पैसिफिक ओशियन, दूसरा इंडियन ओशियन, तीसरा अटलांटिक ओशियन। चौथा ओशियन कौन सा हो जाएगा, जो कि ऊपर दिखेगा आपको, यहाँ यहाँ पे बर्फ पड़े जाएगी, क्योंकि ऊपर जाएंगे तो ये भी कहाँ जाएगा आपका, पोलर साइड, यानी कि ध्रुवों की साइड में जाएंगे हम लोग, उत्तरी ध्रुव की साइड में, तो वहां हमेशा क्या रहती है, बर्फ पड़ती है। तो उस ऊपर वाले ओशियन को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं आर्कटिक महासागर, ठीक है। क्या बोलेंगे इसको, आर्कटिक महासागर। इसके नीचे आएंगे तो इसके नीचे भी जो है यहाँ भी महासागर है, और इसका नाम क्या रखा गया है, सदर्न ओशियन यानी कि दक्षिणी महासागर। क्या बोला गया उसको, दक्षिणी महासागर, तो इन सबके नीचे है। तो कहां पे लिख दूं, लिखता नहीं हूं, चलो सुन लो ऐसे ही, दक्षिणी महासागर लिखने की जगह नहीं है यहाँ पे। तो इसके नीचे क्या हो जाएगा, दक्षिणी महासागर। तो कितने महासागर हो गए देखो, सबसे पहले प्रशांत महासागर, उसके बाद हिंद महासागर यानी कि इंडियन ओशियन, उसके बाद अटलांटिक ओशियन, उसके बाद आर्कटिक ओशियन, फिर सबसे नीचे आएंगे तो कौन सा आएगा आपका? सदर्न। दोबारा बोलता हूं, पैसिफिक यानी प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक ओशियन, आर्कटिक ओशियन, सबसे नीचे सदर्न ओशियन आएगा। कितने हो गए टोटल आपके? पांच हो गए। कौन कौन से? एक, दो, तीन, चार, पांच ओशियन हो गए। लेकिन एक गाना सुना होगा आपने, सात समंदर पहाड़ में तेरे पीछे पीछे आ गई, तो सात समंदर कौन कौन से हैं? तो पांच हो गए। तो वो सात कौन कौन से हैं? सात कोई नहीं है, यही पांच हैं। सात कैसे बन जाते हैं? जब आप अटलांटिक ओशियन को दो भागों में तोड़ेंगे ना ऐसे करके, तो एक हिस्सा यहाँ पे रहेगा आपका, कौन सा हो जाएगा ये? ये हो जाएगा कौन सा? सदर्न और नदर्न। ये कौन सा हो जाएगा आपका? नदर्न यानी कि नॉर्थ, और ये अटलांटिक यानी कि सदर्न। तो कितने हो जाएंगे आपके? अब देखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, अभी भी सात नहीं बचे। सात कैसे हो गए? अगर आप इसको दो देखते हैं, एक पैसिफिक ओशन इधर एक उधर देखते हैं, तो ये दो बन जाएंगे आपके, ठीक है। बेसिकली पांच ही है। तो कौन कौन से हो गए? पैसिफिक, अटलांटिक, आर्कटिक, सदर्न और इंडियन ओशियन। यह पांच आपके यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। ये बेसिकली मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि पृथ्वी किस तरीके से बटी हुई है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। इसमें ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, वहां पे भी है, और यही मैंने यहाँ पे भी लिखा हुआ है। अब देखो इसमें और क्या है। अब पूरी पृथ्वी में हमारा भारत, क्योंकि हम Indian Geography पढ़ रहे हैं तो इन लेक्चर्स में हम लोग भारत को मुख्य भूमिका में रख करके बात करेंगे, विश्व को रख के बात नहीं करेंगे। खाली स्टार्टिंग में आपको इंट्रोडक्शन दिया था, ठीक है। अब जब हम भारत की बात करते हैं तो आपसे कभी पूछ सकते हैं कि भारत का एरिया, भारत का क्षेत्रफल कितना है। अगर हम लैंड की बात करें तो भारत का एरिया कितना है, तो आपको ये नंबर याद कर लेना है बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ, यानी कि thirty two lakh eighty seven thousand two hundred and sixty three square kilometre. ये हमारे भारत का टोटल क्या है, एरिया है, यानी कि क्षेत्रफल है, हमारे भारत का क्षेत्रफल है। और यह जो क्षेत्रफल है पूरे विश्व में जितनी भी भूमि है, पूरे पृथ्वी पर जितनी भी भूमि है उसका 2.4% है, लगभग 2.5% के आसपास है। ये क्वेश्चन आपसे बन सकता है। तो पूरा एरिया कितना, thirty two eighty seven two sixty three square kilometre, that is the 2.4% of the total land of the world, ठीक है। यह सरफेस जितनी भी सतह है उसका लगभग 2.4% है। समझ रहे इसको? चलो आगे बढ़ते हैं। इस नंबर को आपको याद रख लेना है। अब हम भारत को मुख्य भूमिका में रखते हुए बात कर रहे हैं, तो एक चीज और बता देता हूं आपको, जो सेंसस यानी कि जनगणना हुई थी, कब हुई थी? 2011 में हुई थी लास्ट टाइम। अगर हम 2011 की जनगणना की बात करते हैं तो यहाँ पे एक आकलन पाया गया था कि हमारे भारत में टोटल कितने गांव हैं, विलेजेस की संख्या पूछ सकते हैं, छह लाख चालीस हजार, ठीक है, छह लाख चालीस हजार गांव हमारे भारत में वर्तमान में पाए जाते हैं। अब जो सेंसस होगा, अगर हुआ अभी, तो उसमें आपको नई संख्या देखने के लिए मिलेगी, लेकिन अभी तक के सेंसस या जनगणना के हिसाब से हमारे पूरे भारत में छह लाख चालीस हजार गांव है। 2001 के जनगणना के अनुसार, हर 10 साल में होता है, तो 2001 की जनगणना के अनुसार यह नंबर छह लाख अड़तीस हजार का हुआ करता था, लेकिन जो 10 साल बाद छह लाख चालीस हजार चले गया। अब एक जनरल सा क्वेश्चन आपके लिए है कि गांव किसको बोला जाता है, किसको हम एक विलेज की संज्ञा देते हैं।
किसको बोलेंगे गांव? देखो अगर आप देखेंगे स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, कोई और विदेश देखेंगे तो वहां के गांव आपको हमारे भारत के जो शहर होते हैं उनसे भी डेवलप देखने के लिए मिल जाते हैं, फिर भी हम उसको गांव बोलते हैं। और हमारे भारत के गांव आपको पता है कैसे होते हैं। तो गांव की डेफिनेशन क्या होती है? विलेज, गांव किसको बोला जाएगा? ठीक है, एक चीज तो तय हो जाती है कि गांव बिल्कुल भी हम उसको नहीं बोलेंगे जो बिल्कुल डेवलप नहीं है। ऐसा नहीं है कि जो डेवलप नहीं है उसको हम लोग गांव बोल देंगे, क्योंकि अगर आप कंपेयर करेंगे भारत के गांव को और विदेशों के गांव को, फिर तो आप उनके गांव को गांव बोल नहीं सकते, उनको आप शहर बोलेंगे और हमारे गांव को फिर क्या ही बोलोगे। ठीक है, तो इसीलिए विलेज हम किसको बोलते हैं? मान लो ये एक एरिया है, यह एक रीजन है जहाँ पे लोग रहते हैं। ठीक है, जनरल सा सवाल आपसे इंटरव्यू में कहीं पे पूछ सकते हैं, किसी भी चीज में पूछ सकते हैं। ये एक एरिया, एक रीजन है, यहाँ पे कुछ पॉपुलेशन रहती है और अगर यहाँ पे रहने वाली पॉपुलेशन में से मैक्सिमम लोगों का जो आय का स्रोत है, अगर वह क्या होता है, एक कृषि होती है, फार्मिंग होता है, एग्रीकल्चर होता है। अगर किसी भी एरिया में रहने वाले पॉपुलेशन जो भी है वहां पे जो मैक्सिमम लोग हैं उसके आय का साधन या उनका जीने का जो एक रोजी रोटी कमाने का जरिया है, वह अगर एग्रीकल्चर यानी कि कृषि है, तो हम उस एरिया को एक गांव की संज्ञा दे देते हैं। इसीलिए जो आप विदेशों में उतने डेवलप्ड गांव देखते हैं, वहां पे जो अधिकतर लोग रह रहे हैं उस रीजन में, उनकी जो एग्री उनका जो इनकम का जरिया है वो क्या है, वहां पे एग्रीकल्चर है मोटे मोटे तौर पे, इसलिए हम उसको गांव बोल देते हैं। ठीक है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक विलेज है, एक गांव बोलते हैं। तो 2011 के अनुसार, सेंसस के अनुसार यहाँ पे कितने गांव, छह लाख चालीस हजार गांव आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। ठीक है, आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या क्या चीजें हैं। चलो ये रहा, अब यहाँ पे हेडिंग डाली है मैंने ten largest countries in the in terms of area in the world. अब मैंने हेडिंग क्यों डाली कि पूरे विश्व में टॉप टेन कंट्रीज कौन सी हैं एरिया के आधार पे सबसे बड़ी बड़ी, क्योंकि जनरल इंट्रोडक्शन है तो वहां पे आपसे भारत की रैंक पूछ सकते हैं कि भारत कौन से नंबर पे आता है जब हम लोग पूरे विश्व में क्षेत्रफल के आधार पे देशों को एक लिस्ट बना के रखते हैं, तो भारत की भारत का नंबर कौन सा आएगा ये आपसे पूछ सकते हैं। अगर आपसे भारत पूछ सकते हैं तो टॉप फाइव या टॉप टेन में से कोई भी कंट्री उठा करके आपसे पूछ सकते हैं कि इसकी रैंक वहां पे क्या है। तो इसीलिए हम लोग केवल और केवल टॉप टेन देखेंगे, क्योंकि सारे की सारी कंट्रीज को पढ़ना पॉसिबल नहीं है, याद करना मुश्किल है। तो टॉप टेन देख लो और भारत को देख लो। तो देखो ये आपके सामने पूरे विश्व या पूरे संसार का मैप है, यहाँ पे सारी कंट्रीज आपको देखने के लिए मिलेंगी। अब मैं एक एक करके आपको दिखाता हूँ कि वन से लेके टेन तक जब आप रैंकिंग देंगे एरिया के आधार पे तो कौन सी कंट्री कौन से स्थान पे आएगी। तो उसी कड़ी में सबसे पहली कंट्री कौन सी आएगी आपकी, रसिया, ये आपके पहले नंबर पे आ जाएगी। ठीक है, फर्स्ट नंबर पे कौन सी आएगी, रसिया। उसके बाद सेकंड सबसे बड़ी कंट्री कौन सी, कनाडा, ठीक है, जो कि एक नॉर्थ अमेरिका की कंट्री। उसके बाद थर्ड सबसे बड़ी कंट्री कौन सी, वहीं पे उसके नीचे आएंगे तो यूनाइटेड स्टेट्स, ये वाली हो जाएगी। उसके बाद फोर्थ सबसे बड़ी कंट्री कौन सी हो जाएगी आपकी? चाइना। फर्स्ट नंबर पे रसिया, सेकंड नंबर पे आपका Canada, then USA, then China. उसका बाद अगेन आप वहां चले जाएंगे, जब आप वहां जाएंगे तो फिफ्थ नंबर नंबर ही कौन सी आ जाएगी आपकी? ब्राजील, जो कि साउथ अमेरिका में आएगी। कौन सी आएगी? ब्राजील। जब आप यहाँ आओगे उसके बाद वापस, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ऑस्ट्रेलिया, जो कि छठे नंबर की सबसे बड़ी कंट्री है। तो कितनी बता दी मैंने आपको? छह कंट्रीज। कौन कौन सी? सबसे पहले आपका रसिया, उसके बाद आपका कनाडा, देन यूएसए, उसके बाद यहाँ आएंगे चाइना, चाइना के बाद यहाँ आएंगे ब्राजील, ब्राजील के बाद यहाँ जाएंगे कौन सा आ जाएगा आपका? ऑस्ट्रेलिया। छह हो गई। सातवें नंबर पे आता है कौन? हमारा प्यारा भारत, जो कि यहाँ पे है। तो अगर आपसे क्वेश्चन बने कि इंडिया की रैंक क्या है पूरे विश्व में, अगर हम एरिया की बात करते हैं इन टर्म्स ऑफ एरिया, तो लार्जेस्ट कंट्री में सेवेंथ नंबर पे आता है हमारा भारत, ठीक है, सात। उसके बाद जब आप आठवीं बात करेंगे तो कौन आएगा आपका? सेवेंथ के बाद एट नंबर पे कौन सा आएगा आपका? अर्जेंटीना। यहाँ पे आएगा कौन सा? अर्जेंटीना, जो कि साउथ अमेरिका की कंट्रीज है। उसके बाद नाइन्थ नंबर पे आएंगे तो कौन, कहाँ जाएंगे आप लोग? यहाँ पे आएंगे, जो कि कजाकिस्तान है, ठीक है। ये कौन सी कंट्रीज आएगी? कजाकिस्तान। टेंथ नंबर पे कौन सी आएगी आपकी? ट्यूनीशिया के ठीक नीचे वाली कंट्री, यानी कि अल्जीरिया, ठीक है, अल्जीरिया। तो ये कंट्रीज है टॉप टेन, जो कि टॉप टेन लार्जेस्ट कंट्री है in terms of area in the world. तो भारत की रैंकिंग क्या है यहाँ पे? सेवेंथ है। क्या है? सेवेंथ है, ठीक है। आई होप आपको ये चीज भी समझ में आई होगी। डायग्राम के माध्यम से बताने का ट्राई कर रहा हूँ क्योंकि ये हमारे लिए थोड़ा सा पढ़ने के लिए ईजी होता है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं अगली हेडिंग क्या डाली मैंने आपके लिए। अगली हेडिंग है Latitudes. चलो अब हम धीरे धीरे भारत के संदर्भ में भारत की geography को समझने का ट्राई कर रहे हैं। भारत का एक्सटेंशन क्या है, कहां से कहां तक पहुंचा है, किस किस तरीके से बटा है। क्योंकि ये इंट्रोडक्शन है तो आपके लिए ये चीजें पढ़नी जरूरी है, विश्व के संदर्भ में भी और भारत के संदर्भ में भी, ठीक है। धीरे धीरे हम लोग भारत की बात करते चले जाएंगे आने वाले टॉपिक्स में, और यहाँ से क्वेश्चन आपके बनते ही बनते हैं। तो देखो ये क्या है, हमारी पृथ्वी है। मैंने आपको बोला था पृथ्वी कैसी है, गोल है। तो ये क्या दिख रही है आपको? गोल दिख रही है। इसी को हमने खोल के दिखा दिया था तो वो क्या हो गई थी, चौकोर हो गई थी। तो ये गोल है पृथ्वी, इस तरह स्फेयर है, वृत्त या सर्कल नहीं है, ये क्या है, एक स्फेयर है, यानी कि एक गोला है, ठीक है। ये गोला हो जाएगा और हल्का सा ये झुकी हुई है इस तरीके से, बिल्कुल स्ट्रेट गोल इस तरीके से नहीं है, कैसी है, इस तरीके से झुकी हुई, इसका अक्ष इस तरीके से है, ठीक है। तो ये आपका पृथ्वी हो जाएगी। अब आपको बताना है कि कितने एंगल पे ऐसे करके झुकी हुई है, आप सबको कमेंट सेक्शन में बताना है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये आपकी पृथ्वी है। अब मैं आपको यहाँ से क्या बताना चाह रहा हूँ, Latitudes बताना चाह रहा हूँ। Latitudes को हिंदी में क्या बोलते हैं हम लोग, अक्षांश, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, अक्षांश। अक्षांशीय रेखाएं हो जाएंगी अक्षांश। अब लैटिट्यूड क्या होती है, देखो लैटिट्यूड क्या होती है, जैसे ये पृथ्वी है, ठीक है। अब आप पृथ्वी देखेंगे तो क्या है, एक गोला है, एक स्फेयर है, ये वृत्त नहीं है।
अब एक गोला है तो इसका सेंटर पॉइंट कहाँ होगा, इस गोले के अंदर जो ये ऊपर का हिस्सा दिख रहा है आपको, ये वाला, ये एक तरीके से आपको अंदर का हिस्सा दिखाने का ट्राई किया गया। पृथ्वी ऐसे है लेकिन यहाँ पे उसके अंदर का हिस्सा दिखाने का ट्राई किया गया है। तो इसके अंदर जाओगे तो कहीं हवा में एक पॉइंट होगा जो इसका सेंटर पॉइंट होगा, समझ रहे हैं, हवा में होगा ये पॉइंट, सरफेस पे नहीं होगा, कहाँ होगा, हवा में होगा, जहां से कि सारे एंगल्स आप लोग नाप सकते हैं इस तरीके से। तो पृथ्वी के अंदर चले जाओ तो यहाँ पे सेंटर है। अब इस सेंटर से आप देखोगे तो ये क्या है, सरफेस है बाहर का, और पीछे आगे पीछे सब क्या है, सरफेस है। तो इस सेंटर पॉइंट से लेकर के इसके पूरे के पूरे सरफेस में कोई ना कोई पॉइंट ऐसा होगा जहां पे ये एक एंगल बना रहा होगा, सर्टेन एंगल से हर पॉइंट पे बना रहा होगा। तो कोई ना कोई एक पॉइंट होगा जहां पे जीरो डिग्री एंगल बना रहा होगा, ठीक है। जैसे पॉइंट है, अब जीरो डिग्री कहां पे बना रहा होगा, इसके ठीक सामने जो सरफेस होगा, ठीक सामने यानी कि इस तरीके से, तो इसके ठीक सामने जो सरफेस होगा यहाँ पे जो पॉइंट बनेगा वो क्या बनेगा, एंगल बनेगा, वो क्या बनेगा, जीरो डिग्री यानी कि शून्य डिग्री बनेगा। तो वो मैंने यहाँ पे दिखाने का ट्राई किया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसके ठीक सामने सतह पे जो पॉइंट होगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या एंगल बनेगा, जीरो, क्योंकि ये सीधी रेखा है और सीधी रेखा में क्या एंगल होता है, जीरो डिग्री एंगल होता है। तो क्या हो जाएगा आपका जीरो डिग्री। अब आप देखना यहाँ पे एक चीज बताने का ट्राई कर रहा हूँ। अब ये जीरो डिग्री कहाँ पे है, ये है सतह पे, सरफेस पे है। अब इस सरफेस पे आप ऐसे करके लाइन खींच दो इस तरीके से, मान लो एक आपने एक लाइन खींच दी ऐसे करके, जो कि इसमें यहाँ पे खींची गई नीचे वाली ये, ठीक है, ये वाली लाइन। तो ऐसे करके एक लाइन खींच दी, इमेजिनरी लाइन खींच दी मैंने। अब इस लाइन पे जितने भी पॉइंट्स होंगे ये वाले, ठीक है, ये जितने भी पॉइंट्स होंगे ये सारे के सारे, इन सभी का एंगल इस सेंटर से कितना होगा, सबसे कितना होगा, जीरो डिग्री, क्योंकि बिल्कुल इस लाइन के सामने सामने बने हुए हैं, इस पॉइंट के बिल्कुल सामने सामने बने हुए सारे के सारे पॉइंट्स, इसीलिए इन सारे पॉइंट्स का जो एंगल होगा, कोण होगा, इस सेंटर से कितना होगा, जीरो डिग्री होगा। तो आपको क्या बोलना है, पृथ्वी की सतह पर खींची गई वह काल्पनिक रेखा, पृथ्वी की सतह पर खींची गई एक काल्पनिक रेखा जिसमें स्थित सभी बिंदुओं का जो एंगल होता है पृथ्वी के अंदर किसी आ, सेंटर से, वो क्या होता है, सिमिलर होता है। हर जगह क्या है आपका जीरो डिग्री है। यानी कि आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि पृथ्वी के अंदर केंद्र से सतह पर हर वो पॉइंट जिसका एंगल कितना है, zero degree centigrade, zero degree है, उस पे जो जितने भी कण स्थित हैं उन सभी कणों को अगर हम लोग मिला देते हैं तो क्या बनता है, एक Latitude बनता है, यानी कि अक्षांश बनता है। समझ रहे हैं, यानी कि जितने भी कण जिनका एंगल समान बन रहा है अंदर किसी सेंटर पॉइंट से, तो उन कणों के मिलाने से जो एक काल्पनिक रेखा बनती है उस रेखा को हम लोग Latitude यानी कि अक्षांश बोलते हैं। अक्षांश में सभी बिंदुओं पे जो एंगल बनेगा वो सेम बनेगा, सिमिलर बनेगा। समझ रहे हैं इस चीज को? तो ये होगा। तो यहाँ पे जीरो डिग्री बन रहा है, इसके ऊपर कहीं एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, फिर दस आएगा, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, ऐसे करके एंगल्स बनते चले जाएंगे। तो ये आपकी पृथ्वी है, ठीक है, पृथ्वी है, इसको यहाँ पे दिखाने का ट्राई कर रहा हूँ। इस पृथ्वी के अंदर एक सेंटर पॉइंट, जिससे अगर आप बाहर सतह पे आएंगे तो कोई ना कोई एंगल बन रहा होगा। उन सारे उस पूरे के पूरे लेवल सतह पे जितने भी पॉइंट्स हैं, कण हैं, उन सभी को मिला दोगे तो मिलाने से क्या बनेगी, एक Latitude बनेगी, यानी कि एक अक्षांश बनेगा, जो कि ये बन गया। अब मैंने यही वाला क्यों लिया, क्योंकि यह इस पूरी पृथ्वी के बीचों बीच दिख रहा है आपको, इस पूरी पृथ्वी के बीचों बीच दिख रहा है, और बीचों बीच इसके अंदर कहीं पे वो सेंटर पॉइंट होगा, बेसिकली पृथ्वी का सेंटर पॉइंट। और यहाँ पे जितने एंगल बनेंगे क्या बनेंगे, जीरो डिग्री के बनते हो, क्योंकि ये बिल्कुल सामने वाली लाइन पे बन रहा है, सामने वाली लाइन पे बन रहा है तो क्या होगा, जीरो डिग्री होगा। तो इस पूरे के पूरे लाइन का जो एंगल होगा कितना होगा आपका, जीरो डिग्री एंगल होगा। इस पूरी की पूरी लाइन का एंगल कितना होगा, जीरो डिग्री एंगल होगा, जो कि आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल ही रहा है, ठीक है, जीरो डिग्री। अब जो ये वाली लाइन है, ये लाइन इस पूरे के पूरे पृथ्वी को या इस पूरे गोले को दो बराबर भागों में बांट रही है, एक ऊपर एक नीचे। ऊपर जाते हैं तो क्या आता है, नॉर्थ आता है, कि उत्तर आता है, नीचे आते हैं तो क्या आता है, साउथ आता है, यानी कि दक्षिण आता है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। ऊपर जाओगे तो नॉर्थ आएगा, नीचे आओगे तो साउथ आएगा, यानी कि उत्तर और दक्षिण आएगा। इसीलिए ये पूरा क्या था, ये पूरा पूरा एक गोला था। अब इस गोले का आधा क्या हो जाएगा, गोलार्ध, आधा गोला यानी कि गोलार्ध, यानी कि हेमिस्फेयर। क्या हो जाएगा ये, हेमिस्फेयर। यहाँ लिख देता हूं एच एस, हेमिस्फेयर। और नीचे वाला भी क्या हो जाएगा आपका, हेमिस्फेयर हो जाएगा, एच एस। तो ऊपर वाला क्या हो जाएगा, नॉर्दर्न हेमिस्फेयर यानी कि उत्तरी गोलार्ध, और नीचे वाला क्या हो जाएगा, दक्षिणी गोलार्ध यानी कि सदर्न हेमिस्फेयर, ठीक है, सदर्न हेमिस्फेयर यानी कि दक्षिणी गोलार्ध, उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध हो गया इस तरीके से। अब जब आप देखेंगे तो जीरो डिग्री हो जाएगा। इसके ऊपर एक लाइन होगी जो one degree, two degree, three degree, four degree, five degree करते करते यहां तक जाएगी, जो कि आपको यहाँ पे दिख रही है। Zero degree, one degree, two degree, फिर टेन आएगा, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty और नाइनटी। ये एंगल टेढ़ा क्यों दिख रहा है, क्योंकि पृथ्वी ऐसे झुकाई गई है, और यहाँ पृथ्वी झुकाई नहीं गई है, बिल्कुल पृथ्वी आपको एज इट इज दिखाई गई है, ठीक है। तो यहाँ देखो, तो बढ़ते बढ़ते कहाँ जाओगे, नाइनटी डिग्री पे आओगे, और नाइनटी डिग्री कैसा एंगल बनता है हमेशा, ऐसा बनता है सीधा सीधा एल शेप में। तो ये जीरो डिग्री है, चलते चलते कहाँ जाओगे, यहाँ पे जाओगे, और यहाँ पे एक एंगल बनेगा, क्या बनेगा आपका, ये वाला एंगल क्या रहेगा, 90 डिग्री का रहेगा, समझ रहे। यानी कि इससे ऊपर जाओगे तो 90 डिग्री ऊपर, और ऐसे ही 90 डिग्री यहाँ पे भी रहेगा आपका, क्योंकि ये एंगल भी कितना है, 90 डिग्री का एंगल है। तो मैक्सिमम एंगल कितना बन सकता है यहाँ पे, इस तरीके से 90 डिग्री का बन सकता है, समझ रहे हैं इसको। और हर एक डिग्री के बाद ये लाइन खींची गई है, ये जीरो डिग्री है, फिर एक डिग्री, फिर two degree, three degree, four degree, ऐसे करते करते नाइन्टी डिग्री पे लाइन खींची गई है, समझ रहे हो, ऊपर भी और नीचे भी। जब आप ऊपर जाओगे, मान लो ऊपर जा रहे हो यहाँ से, तो हर एक डिग्री के बाद एक लाइन है, तो एक लाइन आती है यहाँ पे इस तरीके से, जो कि ये वाली लाइन है, ठीक है। जैसे ये जीरो डिग्री, ऐसे ही उत्तरी गोलार्ध में एक लाइन यहाँ पे आती है। ये लाइन थोड़ा इंपॉर्टेंट है इसलिए ले रहा हूँ आपके लिए। और ये कौन सी लाइन है, साढ़े तेईस डिग्री, ऊपर भी आएगी और नीचे भी आएगी, ठीक है। ऊपर जाओगे तब भी आएगी, नीचे जाओगे तब भी इस एंगल पे लाइन आएगी। और ये एंगल कितना है, ऊपर साढ़े तेईस डिग्री का, और नीचे भी कितना है, साढ़े तेईस डिग्री का। ये एंगल देखने के लिए आपको मिलेगा। ये इंक में डालता हूँ सारी की सारी।
ठीक है, कितना कितना एंगल देखने को मिलेगा, ये वाला भी साढ़े तेईस का मिलेगा, ये भी साढ़े तेईस का मिलेगा। अब मैंने साढ़े तेईस डिग्री वाली लाइन ही क्यों ली, क्योंकि यही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ठीक है, यही इंपॉर्टेंट है। जो सूरज है, जो सन है, वो सन कहाँ आता है, देखो सन यहाँ से लेके यहाँ, इसके बीच में ही ट्रेवल करता है, इस लाइन से ऊपर और इस लाइन से नीचे सन नहीं जाता है। सूर्य इसके नीचे भी नहीं जाता और इसके ऊपर भी नहीं जाता। सूर्य कहाँ पे रहेगा, यहाँ पे। सूर्य कैसे करके आएगा, ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर और नीचे जाएगा, फिर यहाँ से ऊपर आएगा, इस तरीके से चक्कर लगाएगा। तो जब वो एक चक्कर लगाएगा पूरा, तो जो भूमध्य रेखा है, जो ये वाली रेखा है, इस पे दो बार आएगा, ठीक है, समझ रहे हैं, एक बार ऊपर जाते हुए, एक बार नीचे आते हुए, लेकिन इस पे एक बार आएगा और इस पे भी एक बार आएगा। तो यहाँ पे बताना क्या चाह रहा हूँ, जब सूर्य ऊपर जा रहा होगा इस तरीके से, किसकी तरफ, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ऊपर जा रहा होगा, अब इसका नाम बताऊंगा आपको, तो ऊपर जाएगा तो इस लाइन के करीब जा रहा होगा, और जैसे जैसे इस लाइन के करीब जाएगा तो वहां पे दिन बड़े होते जाएंगे, क्योंकि सूरज वहां की तरफ आ रहा है, उजाला वहां पे ज्यादा होगा। तो यहाँ आएगा तो दिन यहाँ पे बड़े होते चले जाएंगे। और जिस दिन सूरज इस लाइन के ऊपर चमकता है वो दिन कौन सा होता है, इक्कीस जून का होता है। कौन सा दिन होता है, इक्कीस जून का, ठीक है। और इक्कीस जून को दिन क्या होता है, बहुत बड़ा होता है, समझ रहे इसको। इक्कीस जून के दिन यहाँ पे सूरज चमकता है, उसके बाद तो नीचे आना शुरू हो जाता है। तो चलो, तो ये था। और जो ये वाली लाइन आपको दिख रही है साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ हेमिस्फीयर यानी कि उत्तर हेमिस्फीयर पे, इसको बोलते हैं हम लोग क्या, इसको बोलते हैं क्या, ऊपर वाले को ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि कर्क रेखा बोलेंगे इसको। और जो आपको नीचे दिख रही है ये वाली, इसको क्या बोलेंगे, कैप्रिकॉर्न यानी कि मकर रेखा बोलेंगे नीचे वाली लाइन को, इसको क्या बोलेंगे, कैप्रिकॉर्न। क्योंकि जो बीच वाली लाइन है जीरो डिग्री वाली, ये नीचे और ऊपर बराबर हिस्सों में बांट रही है, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, भू मध्य रेखा, जो पृथ्वी के बिल्कुल बीचों बीच है, भू मध्य रेखा। इंग्लिश में क्या बोलेंगे, इक्वेटर, क्योंकि इक्वेट कर रही है पूरी की पूरी पृथ्वी को। ये क्या हो जाएगी, इक्वेटर, भूमध्य रेखा, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा, और ये कैप्रिकॉर्न यानी कि आ, कौन सी, मकर रेखा हो जाएगी, ठीक है। तो ये दो लाइंस होती हैं हमारी। अब ये उत्तरी उत्तरी गोलार्ध है, ठीक है। ये सारी की सारी क्या हो जाएंगी, Latitudes हो जाएंगी। टोटल Latitudes का नंबर आपसे पूछ सकते हैं क्या क्या होता है। तो टोटल Latitudes कितनी रहेंगी, देखो, यानी कि अक्षांश रेखाएं, ये है जीरो डिग्री और हर एक डिग्री पे आपकी लैटिट्यूड है, तो हर एक डिग्री पे है, कहाँ तक है, नाइन्टी डिग्री तक है। अगर आप जीरो डिग्री को हटा दो तो एक से लेकर नब्बे तक जाओगे तो टोटल Latitudes कितनी हो जाएंगी, ऊपर नाइन्टी हो जाएंगी। क्यों होंगी, क्योंकि जीरो डिग्री हटा दो एक बार के लिए, हर एक डिग्री पे एक लैटिट्यूड है, तो नब्बे डिग्री में कितनी हो जाएंगी, नब्बे Latitudes हो जाएंगी, नब्बे क्या हो जाएंगी, अक्षांश हो जाएंगी। प्लस इसको फिर छिपा दो, अब आओ सदर्न हेमिस्फीयर में, नीचे दक्षिणी गोलार्ध में, तो फिर से हर एक डिग्री पे एक लैटिट्यूड है, तो नीचे कितनी हो जाएंगी टोटल, नाइन्टी हो जाएंगी। अगेन कितनी हो जाएंगी, नाइन्टी हो जाएंगी। अब मैंने ये हटाई क्यों, क्योंकि नीचे आने पे भी और ऊपर जाने पे भी ये लाइन कॉमन आ रही थी, इसलिए इसको हम लोग अब ऐड करेंगे तो कितनी हो जाएगी, ये एक इक्वेटर हो जाएगी। तो टोटल कितने हो जाएंगे आपके, वन एट्टी वन, ठीक है, वन एट वन। लेकिन ये नंबर गलत आ रहा है, क्यों गलत आ रहा है, क्योंकि आप जैसे जैसे इक्वेटर से ऊपर जाते हो, एक एक डिग्री ऊपर जाते हो, और जैसे ही आप यहाँ पे पहुंचते हो, ये कौन सा है, नाइन्टी डिग्री वाला, जैसे ही आप 90 डिग्री पे आ रहे हो तो आप एक बात देख पा रहे हो, ऊपर जाते जाते यह Latitudes छोटी होती चली जा रही है। तो आप पोल की तरफ जाओगे, ध्रुवों की तरफ जाओगे तो Latitudes क्या होंगी, छोटी छोटी होती चली जाएंगी। और 90 डिग्री पे इतनी छोटी हो जाती है कि वहां पे एक बिंदु मात्र बन के रह जाती है। तो वहां पे latitude, latitude अब एक रेखा नहीं है बल्कि एक बिंदु है, इसलिए हमको इसको हटाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे रेखा नहीं है। तो 90 डिग्री latitude है नॉर्थ हेमिस्फीयर पे, वह एक बिंदु है, रेखा नहीं है, इसलिए इसको हम लोग को माइनस करना पड़ेगा। और जब साउथ में आओगे तो यहाँ पे भी जो 90 डिग्री वाला होगा, देखो नीचे आ रहे हैं तो छोटी होती चली जा रही है, और यहाँ पे इतनी छोटी हो जाती है कि यह एक बिंदु का रूप ले लेती है। इसलिए साउथ हेमिस्फीयर पे जो 90 डिग्री latitude है वो क्या है, एक बिंदु है, इसलिए हमें इसको भी हटाना पड़ेगा। तो एक ये वाली और एक ये वाली हम लोग क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, माइनस टू करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका 179। तो टोटल अक्षांश रेखाएं या टोटल Latitudes कितनी हो जाएंगी, 179 हो जाएंगी। I hope आपको समझ में आया होगा कितनी हो जाएंगी, 179 हो जाएंगी, ठीक है। तो ये आपकी latitude हो जाएंगी। अब जो Latitudes हैं ये वाले रहेंगे सारे के सारे, ठीक है। इसमें और क्या क्या चीजें बताने के लिए है, फिलहाल इतना ही है। अभी आपको आगे बताऊंगा कैंसर जो कर्क रेखा है वो भारत में कहाँ कहाँ से होकर गुजरती है, आपको आगे बताऊंगा, क्योंकि हमारा भारत उत्तरी हेमिस्फीयर में लाई करता है तो इक्वेटर वहां से नहीं गुजरती है, कैप्रिकॉर्न भी वहां से नहीं गुजरती है, ठीक है। तो ये आपका कर्क रेखा के बारे में। और इसमें क्या रह जाता है बताने के लिए, फिलहाल इतना ही है Latitudes में, कुछ याद आएगा तो मैं आपको आगे बताता चलूंगा, ठीक है, लेक्चर में। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो ये आपके क्या हो जाएगा, 90 डिग्री आपके पॉइंट्स हो जाएंगे ऊपर नीचे वाले। चलो अब क्या है ये लॉन्गिट्यूड, ठीक है। लॉन्गिट्यूड मतलब देशांतर, देशांतर। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, Latitudes क्या थी, सरफेस पे जो सेंटर से एंगल बन रहा है उस एंगल के हिसाब से खींची गई थी और ऐसे तिरछी रेखाएं थी, ठीक है, इस तरीके से हॉरिजॉन्टली थी। लेकिन अब कुछ रेखाएं लॉन्गिट्यूडनली भी होती है, यानी कि ऊपर से वर्टिकली भी होती है, इस तरीके से। ये क्या है, वर्टिकल रेखा खींची गई है। तो ये वाली जो लाइन है क्या कहलाएंगी आपकी, लॉन्गिट्यूड यानी कि देशांतर कहलाएंगी। लेकिन यहाँ पे डिफरेंस क्या हो जाएगा कि यहाँ पे आप किसी भी एक देशांतर रेखा को ये नहीं बोल सकते कि ये वाली हमारी जीरो डिग्री रहेगी। क्यों? क्योंकि अनलाइक Latitudes, latitude में एक पर्टिकुलर एंगल बनता है, जीरो डिग्री एंगल जिस लाइन का बन रहा है दूसरी किसी भी लाइन का वो एंगल नहीं बनेगा, क्योंकि वह पृथ्वी के या तो ऊपर चले जाएगी लाइन या फिर पृथ्वी के निचले हिस्से में आ जाएगी। इसलिए तो हिस्सा बीच में रहेगा, पृथ्वी के बीचों बीच रहेगा, वही केवल जीरो डिग्री बना सकता है, नीचे वाला नहीं बनाएगा, ऊपर वाला नहीं बनाएगा। लेकिन जब आप लॉन्गिट्यूड की बात करते हैं तो ये वर्टिकली खींची गई है। अब वर्टिकल जब आप लोग इसको खींच रहे हो तो इसमें किसी भी लाइन में जीरो डिग्री बन सकता है, किसी भी लाइन में वन डिग्री बन सकता है, किसी भी लाइन में टू डिग्री बन सकता है। कोई एक पर्टिकुलर लाइन आप नहीं बोल सकते कि ये लाइन है जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रही है। अगर आप देखो ये वाली लाइन को, ये वाली, तो हम ये बोल सकते हैं कि ये लाइन पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रही है, एक ईस्ट और एक वेस्ट।
समझ रहे हैं, क्योंकि उधर भी उतना हिस्सा है, इधर भी इतना हिस्सा है। अगर आप चाहो तो आप बोल सकते हो कि ये वाली लाइन, तो ये लाइन भी पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रही है, ये वाली इधर ईस्ट उधर वेस्ट। आप बोलोगे तो ये वाली लाइन, तो ये लाइन भी पृथ्वी को दो बराबर बराबर भागों में बांट रही है, एक राइट एक लेफ्ट, यानी कि ईस्ट और वेस्ट। तो आप लोग किसी एक पॉइंट को या एक लाइन को ये नहीं बोल सकते लॉन्गिट्यूड में कि यह जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड है, ठीक है। तो इसीलिए क्या किया गया, 1884 में, अठारह सौ चौरासी में एक जनरल एग्रीमेंट किया गया देशों के बीच में कि हम लोग उस लाइन को जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड मानेंगे, उस लाइन को जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड मानेंगे जो कि लंदन में ग्रीनविच है, और ग्रीनविच में जो राओ यानी कि रॉयल एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी है, R A O, royal astronomical observatory, हम उस लाइन को जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड मानेंगे जो कि लंदन के ग्रीनविच में रॉयल एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी से होकर के गुजर रही है। ये एक जनरल एग्रीमेंट था, तो उस लाइन को क्या माना गया, जीरो डिग्री लाइन माना गया एक जनरल एग्रीमेंट के तहत। तो वो लाइन क्या हो जाएगी आपकी जीरो डिग्री, जो कि यहाँ पे हमने ये वाली दिखा रखी है, ठीक है। ये लाइन जो है जीरो डिग्री है, आपको इधर डायग्राम में दिखा देता हूँ। ये आपकी पृथ्वी और ये आपका लॉन्गिट्यूड, और ये कौन सा लॉन्गिट्यूड, ये है आपका जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड, ठीक है। कौन सा हो जाएगा ये जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड की बात कर रहा हूं। अब आप देखोगे तो यहां से पृथ्वी इधर भी उतनी ही उधर भी उतनी ही, इसीलिए जो लॉन्गिट्यूड होता है वह पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटता है, हर लॉन्गिट्यूड बांटता है तो ये भी बांटेगा। और इस लॉन्गिट्यूड के इस तरफ राइट साइड क्या हो जाएगा आपका eastern hemisphere, again hemisphere, sphere का आधा हेमिस्फीयर, तो हेमिस्फीयर, और ये क्या हो जाएगा वेस्टर्न हेमिस्फीयर, यानी कि पूर्वी गोलार्ध और ये पश्चिमी गोलार्ध, ठीक है। ये हो जाएगा पूर्वी, हो जाएगा पश्चिमी। एक जनरल जनरल सा डिफरेंस क्या आ गया, Latitudes बांटती हैं उत्तरी और दक्षिणी में, Longitudes बांटती हैं पूर्वी और पश्चिमी में, ठीक है। पूर्वी पश्चिमी गोलार्ध में इसने बांट दिया इसको। और ये क्या हो जाएगी जीरो डिग्री, जो कि कहां से गुजर रही है, लंदन के ग्रीनविच में जो रॉयल एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी है वहां से होकर गुजर रही है। अब ये जीरो डिग्री है, ऐसे इसके बगल में one degree, two degree, three degree, four degree, five degree करते करते ठीक पीछे जाएंगे, इसके ठीक पीछे आएंगे तो कितनी आ जाएगी वन एट्टी डिग्री। कितना आएगा 180 डिग्री। तो एक साइड कितनी हो जाएंगी 180, और ऐसे ही यहाँ आओगे तो 1 2 3 4 5 6, फिर पीछे जाएंगे, वहां से जाएंगे इसके ठीक पीछे तो कितनी जाएंगी 180 डिग्री। तो एक साइड से 180, दूसरी साइड से भी 180, तो टोटल टोटल कितनी हो जाएंगी आपकी, टोटल हो जाएंगी आपकी 360। तो टोटल Longitudes कितनी हो जाएंगी 360, टोटल Latitudes कितनी हो जाएंगी 179। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। तो जीरो डिग्री कौन सी हो जाएगी, ये वाली। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रीनविच मीन टाइम बोलते हैं। ग्रीनविच मीन टाइम यानी कि G M T, Greenwich mean time कौन सी हो जाएगी आपकी, जीरो डिग्री हो जाएगी। इस जीरो डिग्री के ठीक पीछे क्या है, 180 डिग्री है, और उस 180 डिग्री को हम लोग क्या बोलते हैं, उस 180 डिग्री को क्या बोला जाएगा, बोलेंगे कुछ नहीं, उसको क्या बोलेंगे, वहां से स्टैंडर्ड टाइम मापा जाएगा, ठीक है, स्टैंडर्ड टाइम एक तरीके से हम बोल सकते हैं, मानक समय रेखा बोलते हैं 180 डिग्री वाली को। और जीरो डिग्री क्या हो जाएगी आपकी प्राइम मेरिडियन। अब जो ये है लॉन्गिट्यूड, इनको हम लोग मेरिडियन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Meridian, M E R I D I A N, meridian भी बोलते हैं। और मेरिडियन अगर ये जीरो डिग्री वाली है तो क्या हो जाएगी आपकी प्राइम मेरिडियन। कौन सी हो जाएगी? प्राइम, क्योंकि पहली है तो प्राइम मेरिडियन, ये प्राइम मेरिडियन, बाकी फिर मेरिडियन हो जाएंगी। और हर लॉन्गिट्यूड पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रही है, तो हम इसको क्या बोलते हैं? Great circle. हर लॉन्गिट्यूड को क्या बोला जाता है? Great circle. हर देशांतर रेखा को हम लोग एक ग्रेट सर्कल बोलते हैं, क्योंकि वो पूरी की पूरी पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रहा है। टोटल नंबर कितना? 360 हो जाएगा। और जीरो डिग्री हम किसी एक को नहीं बोल सकते थे, इसलिए 1884 में एग्रीमेंट किया गया कि ग्रीनविच में जो राव है वहां से जाने वाली लाइन को हम लोग क्या बोलेंगे? जीरो डिग्री बोलेंगे, ठीक है। लॉन्गिट्यूड का यूज क्यों किया जाता है? इसका यूज किया जाता है समय को माप, समय देखने के लिए, बेसिकली स्टैंडर्ड टाइम को सेट करने के लिए। अभी आपको बताऊंगा आगे कि किस किस तरीके से यह किया जाता है। चलो, ये आपका ईस्टर्न वेस्टर्न हो गया, 90 डिग्री हो जाएंगे सारे के सारे। चलो, ये क्या थी आपकी? ये है सारी की सारी आपकी Latitudes. कहाँ पे दिख रहा है आपको? दोनों में दिख रहा होगा वैसे तो। बेसिकली ये तिरछी जो हॉरिजॉन्टल दिख रही है ये क्या आपकी Latitudes है, और जो आपको यहाँ पे वर्टिकल दिख रही है इस तरीके से, ये क्या आपकी, ये सारी की सारी आपकी क्या है? Longitudes है। और जो ग्रीन कलर की दिख रही है ये वाली, ये आपके ग्रीनविच मेरिडियन या जिसको हम लोग बोलते हैं प्राइम मेरिडियन। और यहाँ पे जो आपको ये दिख रही है ये क्या आपकी इक्वेटर लाइन यानी कि भूमध्य रेखा दिख रही है आपको ये वाली, ठीक है। ये आपको यहाँ पे भी दिखेगा, इसको थोड़ा सीधा करके दिखा दिया गया, ये झुकी हुई है सीधी है, तो ये आपकी प्राइम मेरिडियन, ग्रीनविच मेरिडियन, ये आपकी इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा हो जाएगी। समझ रहे इस चीज को? ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, ये सदर्न हेमिस्फीयर, ये ईस्टर्न हेमिस्फीयर और ये वेस्टर्न हेमिस्फीयर। अब देखो भारत कहाँ पे लाई करता है, भारत की लोकेशन है ये वाली, ये है भारत की लोकेशन। तो भारत कौन से गोलार्ध में लाई करता है आपसे पूछेंगे तो क्या बताएंगे आप लोग? भारत लाई करता है उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में। अगर आप ऐसे देखोगे तो क्या आएगा? उत्तरी, ऊपर का इलाका उत्तरी और इधर का इलाका क्या आएगा आपका? पूर्वी। तो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में, उत्तर पूर्वी गोलार्ध हमारा भारत लाया करता है। अब उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है तो यहां से इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा होकर गुजर के नहीं जा सकती, और ना ही मकर रेखा यहाँ से जा सकती है, ठीक है, मकर रेखा भी यहाँ से नहीं जा सकती। तो कौन सी जाएगी? केवल और केवल यहाँ से कर्क रेखा होकर जाती है। अगर आपको आगे बताऊंगा कि कर्क रेखा भारत में कौन कौन से राज्य से होकर निकलती है। I hope आपको इतना समझ में आया होगा, इसको क्लियर कर लीजिए एक बार को, ठीक है, इतना I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं हम, और क्या क्या चीजें हैं। ये हमारा भारत यहाँ पे दिख रहा है आपको। अब हम बात करेंगे कर्क रेखा की, ठीक है, कर्क रेखा की बात करते हैं। ये आ जाओ, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्यों गुजरेगी यहाँ से? क्योंकि यह हमारा भारत उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है, तो वहां से केवल और केवल कर्क रेखा होकर गुजरती है। और कर्क रेखा का डिग्री क्या है? साढ़े तेईस डिग्री उसका है, ठीक है। कर्क रेखा क्या है? साढ़े तेईस डिग्री। तो जो कर्क रेखा है वह भारत में कहाँ कहाँ से होकर गुजरती है? कर्क रेखा भारत में गुजरात से स्टार्ट करेंगे आप लोग, टोटल आठ राज्यों से होकर गुजरती है। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि कौन कौन से आठ राज्य हैं जहां से कर्क रेखा होकर गुजरती है, तो देखना यहाँ पे, ठीक है। चलो यहाँ पे देखना है कि कौन कौन से राज्य हैं। सबसे पहले देखो इधर पे आ जाओ, सबसे पहले गुजरात, उसके बाद राजस्थान, उसके बाद आप इधर आओगे तो क्या आएगा मध्य प्रदेश, उसके बाद छत्तीसगढ़, उसके बाद अगर आप थोड़ा और राइट में आओगे तो झारखंड, फिर वेस्ट बंगाल, फिर यहाँ पे त्रिपुरा, उसके बाद आपका मिजोरम। तो ये आठ राज्य है जहां से कर्क रेखा होके गुजरती है हमारे भारत में। कौन कौन से? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। इनके अलावा कोई भी अगर आपसे अगला राज्य बोलता है तो वहां से कर्क रेखा नहीं गुजरती है, ठीक है। तो इन आठ राज्यों से होकर गुजरती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जिसका एंगल कितना है साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ है। अब देखो मैंने आपको क्या बताया था कि Latitudes जो हॉरिजॉन्टली होती है, लॉन्गिट्यूड जो वर्टिकली होती है। तो अब भूमध्य रेखा से ऊपर बढ़ते चले आओगे, ऊपर आओ ऊपर आओ ऐसे करके आओ, तो एक एरिया भारत का ये वाला आएगा, कन्याकुमारी वाला। तो यहाँ पे आपसे पूछ सकते हैं कि भारत का एक्सटेंशन क्या है, ठीक है। एक लैटिट्यूड यहाँ पे आएगी, फिर यहाँ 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 इस तरीके से आएगी। तो कौन सी लैटिट्यूड से लेकर के कौन सी लैटिट्यूड के बीच में हमारा भारत स्थित है आपसे पूछ सकते हैं। लैटिट्यूड यानी कि अक्षांशीय विस्तार आपसे पूछ सकते हैं। तो आप लोग क्या बताएंगे कौन सी लैटिट्यूड है यहाँ पे? तो यहाँ पे आपकी लैटिट्यूड है वो कौन सी है, एट डिग्री फोर मिनट। कौन सी वाली? नॉर्थ वाली, क्योंकि नॉर्थ हेमिस्फीयर में है तो eight degree four minute north से लेकर के thirty seven degree six minute north. तो यहाँ पे कौन सी लैटिट्यूड है, 37 डिग्री 6 मिनट। तो आपसे अक्षांशीय विस्तार अगर पूछेंगे तो आपको क्या बताना है, 8 डिग्री 4 मिनट से लेकर के 37 डिग्री 6 मिनट तक का जो अक्षांशीय विस्तार है वो हमारे भारत का है। लेकिन अगर ये तो हो गया मेन लैंड का जो मेन भूमि है, लेकिन हमारा अंडमान निकोबार भी है यहाँ पे, और अंडमान निकोबार में जो निकोबार है वो कन्याकुमारी से भी नीचे है। अगर आपसे पूरे भारत का पूछे कभी भी तो आप फिर ये नहीं बताएंगे, फिर आप क्या बताएंगे, निक, निकोबार आइलैंड जहां से शुरू होता है, और कहां से शुरू होता है, छह डिग्री से, छह डिग्री पैंतालीस मिनट, छह डिग्री पैंतालीस मिनट से लेकर के ऊपर का यही रहेगा 37 डिग्री छह मिनट तक। ये हमारे संपूर्ण भारत का। लेकिन अगर आपसे मुख्य भूमि की बात करेंगे तो लैटिट्यूड का विस्तार क्या रहेगा, आठ डिग्री चार मिनट से लेकर के सैंतीस डिग्री छह मिनट तक रहेगा। I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा, बिल्कुल सिंपल सा था। अब जिस तरीके से यह है इसी तरीके से क्या रहेगा आपका देशांतरी विस्तार भी रहेगा, क्योंकि Longitudes भी रहती हैं। Longitudes कैसे रहती हैं, इस तरीके से रहती हैं वर्टिकली। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक जाएंगे, ये क्या रहेगा आपका देशांतरीय विस्तार रहेगा। क्यों, अब कौन सा विस्तार, देशांतरीय, और कौन सा पूर्वी, क्योंकि यह पूर्वी गोलार्ध में है देशांतर के हिसाब से। तो ये कौन सा था ऊपर वाला, नॉर्थ का, सब नॉर्थ रहेगा, ठीक है, नॉर्थ नॉर्थ बोलेंगे इसको। और इधर आओगे, आओगे तो कौन सी रहेगी लॉन्गिट्यूड वाली, पूर्वी है रहेगी, ईस्टर्न रहेगी। तो कौन सी पूर्वी, तो ये वाली लाइन है, ये कौन सी लाइन है, ये अक्षर, ये देशांतर कौन सा रहेगा आपका, 68 डिग्री 7 मिनट, अड़सठ डिग्री 7 मिनट से लेकर के 97 डिग्री 25 मिनट, और दोनों क्या है, ईस्टर्न है, ठीक है, पूर्वी है, दोनों क्या है, ईस्टर्न है। तो ये आपका अड़सठ सात से लेकर के 97 फाइव मिनट, ठीक है, ये 97 फाइव है, ये अड़सठ सात है, इसमें कोई मेन लैंड या वैसा नहीं है, ये एक ही रहेगा। तो अगर आपसे देशांतरीय विस्तार पूछते हैं तो आप क्या बताएंगे, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से लेकर के सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व तक। और अगर आपसे लैटिट्यूड यानी कि अक्षांशीय विस्तार पूछते हैं तो आप क्या बताएंगे, मेन लैंड का आठ डिग्री चार मिनट से लेकर के सैंतीस डिग्री छह मिनट नॉर्थ। या अगर आपसे पूरा का पूरा पूछते हैं तो आप क्या बताएंगे, छह डिग्री पैंतालीस मिनट से लेकर के सैंतीस डिग्री छह मिनट नॉर्थ तक आप बताएंगे। ये हमारे भारत का विस्तार है, जो कि अगर आप Latitudes पे देखेंगे तो यहाँ पे टोटल कितनी Latitudes आएंगी आपकी, थर्टी डिग्री, थर्टी, ठीक है, एक डिग्री के एक डिग्री पे एक लैटिट्यूड है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक कितनी Latitudes हैं आपकी, तीस है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक भी कितनी है, अगर आप लॉन्गिट्यूड पूछें तो वो भी कितनी रहेंगे, तीस। तो तीस लॉन्गिट्यूड और तीस लैटिट्यूड के बीच हमारा भारत बैठा बसा हुआ है, और हर लैटिट्यूड के बीच में हर एक डिग्री पे एक लैटिट्यूड है, तो लैटिट्यूड के बीच में क्या है, एक सौ ग्यारह मिनट, एक सौ ग्यारह किलोमीटर, ठीक है, एक सौ ग्यारह किलोमीटर का विस्तार रहेगा। लैटिट्यूड हर दो लैटिट्यूड के बीच में एक सौ ग्यारह किलोमीटर का गैप रहेगा, और ऐसे लॉन्गिट्यूड के बीच में भी रहता है, लेकिन वो सेम नहीं रहता क्योंकि लॉन्गिट्यूड पैरेलल नहीं होती है, Latitudes हमेशा पैरेलल होती है, समानांतर होती है, ठीक है, एक सौ ग्यारह किलोमीटर का। चलो आगे बढ़ते हैं, इसी मैप में भारत के बारे में और कुछ चीजें बताता हूं आपको। चलो क्या क्या चीजें हैं। ये हमारा भारत, पर हर भारत जिस हर देश जिसके भी साइड में समुद्र होगा तो उस देश की समुद्र में भी बाउंड्री होती है, इसको टेरिटोरियल सी बोलते हैं, टेरिटोरियल वाटर्स की बाउंड्री बोलते हैं उसको। तो भारत की भी इसी तरीके से, तो इसी तरीके से भारत की भी, इसको डिसाइड कौन करता है, UNCLOS, United Nation Convention on Law of Seas बोलते हैं, लॉ ऑफ सीज बोलते हैं इसको, United Nation Convention on Law of Seas. इसके हिसाब से किसी भी देश की वाटर्स में उसकी बाउंड्री तय की जाती है, पानी में उसकी बाउंड्री को तय किया जाता है। अब जैसे भारत है, भारत में यहाँ पे आप देखें कोस्टल इलाका है, तो इसके थोड़ा देखो, अगर आपको बेस लाइन तय करनी है तो आप कर नहीं पाओगे, क्यों? क्योंकि प्लेन नहीं है यहाँ पे, पहले अंदर है फिर कुछ बाहर है फिर अंदर है बाहर, इस तरीके से जा रखा है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक इमेजिनरी बेस लाइन खींचनी पड़ेगी। कैसे खींचोगे, जितने भी बाहर के इलाके हैं सबको मिला दो इस तरीके से, ये मिला दिया मैंने, ये है, ये भारत की बेस लाइन तय हुई, भारत का एरिया यहां तक होगा। इस बेस लाइन के अंदर, बेस लाइन के अंदर जो पानी आपको दिख रहा है इसको हम क्या बोलेंगे, इंटरनल वाटर बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको, इंटरनल वाटर्स बोलेंगे। भारत की अंतरी अं, मतलब अं, अंदर के पानी की सीमा इंटरनल वाटर्स बोलेंगे इस बेस लाइन के अंदर। इस बेस लाइन के बाहर आप लोग अगर 12 नॉटिकल माइल्स तक आ जाते हो तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, टेरिटोरियल सी बोलते हैं। इस बारह किलो बारह बारह नॉटिकल माइल्स के बाद अगर आप आगे आते हो तो अगेन बारह कितने हो जाएंगे, चौबीस नॉटिकल माइल्स तक। तो फिर कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे, यहाँ कितना, ये क्या हो जाएगा आपका कॉन्टिग्यूअस जोन बोलते हैं, सी जेड कॉन्टिग्यूअस जोन बोलते हैं। इस कॉन्टिग्यूअस जोन के बाद अगर आप और बाहर आ जाएंगे 200 किलोमीटर तक, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, 200 नॉटिकल माइल्स तक उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ई ई जेड, यानी कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन इसको बोलते हैं। किसी भी देश के लिए रहता है। तो ये कौन सा रहेगा आपका टेरिटोरियल सी, जो कि 12 किलोमीटर तक है। उसके बाद फर्दर 12 किलोमीटर आप आओगे तो टोटल कितना हो जाएगा, बेस किलोमीटर, बेस लाइन से किलोमीटर नहीं नॉटिकल माइल्स, तो कितना हो जाएगा 24 नॉटिकल माइल्स। इसको क्या बोलेंगे, कॉन्टिग्यूअस जोन बोलेंगे। उसके आगे 200 किलोमीटर, 200 नॉटिकल माइल्स तक क्या रहेगा आपका ई ई जेड, यानी कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन रहेगा, ठीक है, ई ई जेड इसको बोला जाएगा। तो ये रहेगा। अंतर क्या है, जो ये 12 किलोमीटर है बेस लाइन से, यहाँ पे आप लोग हर एक्टिविटी कर सकते हैं। हमारा भारत यहाँ पे हर एक्टिविटी कर सकता है, पानी के सरफेस पे, पानी के अंदर, पानी के ऊपर, हवा में, हर काम कर सकता है। लेकिन जो कॉन्टिग्यूअस जोन रहता है, यहाँ पे एयर पे हमारे राइट्स नहीं रहेंगे। इस पानी के ऊपर जो हवाई इलाका है, उस हवाई इलाके में हमारा अधिकार नहीं है, बाकी सरफेस पर और जमीन पे है। जो ई ई जेड है 200 किलोमीटर का, यहाँ पे हम लोग केवल और केवल रिसर्च कर सकते हैं, बाकी कोई काम यहाँ पे नहीं कर सकते हैं। और इस 12 और 24 किलोमीटर में हर काम कर सकते हैं, 12 में हर काम कर सकते हैं, 24 नॉटिकल माइल्स में हम लोग हवा के अलावा सरफेस में और उसके नीचे काम कर सकते हैं, 200 में तो हम लोग केवल रिसर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहता है आपका एक नॉटिकल माइल किसके बराबर, कितने के बराबर होता है, 1.85 किलोमीटर। एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, तो एक नॉटिकल माइल कितने के बराबर होता है, 1.85 के बराबर होता है, 1.85 किलोमीटर के बराबर होता है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये मैंने आपको यहाँ पे बताना था, कर करके बता दी। स्टैंडर्ड टाइम जो वो लाइन होती है, कौन सी लॉन्गिट्यूड लाइन होती है, वो क्या बताती है, स्टैंडर्ड टाइम बताती है। स्टैंडर्ड टाइम हर देश ने अपने देश में क्या कर रखी है, एक स्टैंडर्ड टाइम के लिए एक लॉन्गिट्यूड को चूज कर रखा है। एक जनरल एग्रीमेंट हर किसी के बीच हुआ, हर देश के बीच, कि हम लोग अपने देश में उस लाइन को जो कि साढ़े सात के मल्टीपल में होगी, उस लाइन को हम लोग क्या बोलेंगे, अपने देश की स्टैंडर्ड टाइमलाइन सेट करेंगे, साढ़े सात के मल्टीपल वाले लाइन को। तो इसीलिए भारत की जो स्टैंडर्ड टाइमलाइन है वो कौन सी है, साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट हो जाएगी, ठीक है। साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट क्यों होगी, क्योंकि यह साढ़े सात का मल्टीपल है, और साढ़े सात का मल्टीपल ही क्यों है, क्योंकि एक जनरल एग्रीमेंट हर किसी देश के बीच में किया गया था, ठीक है। तो भारत की स्टैंडर्ड टाइमलाइन कौन कौन से राज्यों से गुजरती है आपको बता रहे हैं, जिस लाइन के आधार पर हम लोग अपने भारत में समय को तय करते हैं। तो कौन कौन से राज्यों से गुजरती है, सबसे पहले आपका उत्तर प्रदेश, उसके बाद यहाँ पे मध्य प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, फिर उड़ीसा, उसके बाद आपका आंध्र प्रदेश। तो ये पांच राज्य हैं जहां से स्टैंडर्ड टाइमलाइन हमारे भारत के ऊपर गुजरती है। इसके आधार पर हम लोग क्या करते हैं, टाइम को सेट करते हैं हमारे भारत में। समझ रहे हैं इस चीज को, ठीक है। चलो ये हो जाएगा। इसमें आपको एक चीज बता देता हूँ, थोड़ा सा जानकारी देता हूँ आपको स्टैंडर्ड टाइम के बारे में, ठीक है। उसको देख लेते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। स्टैंडर्ड टाइम के बारे में आपको जानकारी देता हूँ, यहाँ पे बढ़ते हैं। चलो देखो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, पूरी की पूरी पृथ्वी दिख रही है, इस पूरी की पूरी पृथ्वी में ये इक्वेटर है, ये आपका इस वाले मैप पर समझते हैं, ठीक है। देखो पृथ्वी घूमते कैसी है, पृथ्वी घूमती कैसे है, वेस्ट टू ईस्ट, आपको दिख रही है ना, ये वेस्ट टू ईस्ट जा रही है, इधर क्या है वेस्ट है, इधर है ईस्ट, तो वेस्ट से लेके ईस्ट की तरफ जाती है। अब वेस्ट से ईस्ट की तरफ जाएगी तो एक पूरा रिवॉल्यूशन करने में कितना टाइम लगाती है, 24 घंटे, ठीक है। 24 घंटे में एक चक्कर अपना घूम जाती है पृथ्वी, इस तरीके से 24 घंटे में लगाती है। 24 घंटे में एक चक्कर मतलब कितना, एक रिवॉल्यूशन कितना हो गया, एक रिवॉल्यूशन 360 डिग्री का होता है, 360 डिग्री का होता है। अगर मैं 24 से इसको डिवाइड करूं तो एक घंटे में कितना हो जाएगा, एक घंटे में 15 डिग्री हो जाएगा। यानी कि अगर 15 डिग्री, यानी कि हर एक डिग्री पे एक लॉन्गिट्यूड होती है, अगर 15 लॉन्गिट्यूड हम लोग पार कर जाएंगे तो हम लोग एक घंटे का समय का अंतराल वहां पे देखेंगे, ठीक है। एक घंटे का समय अंतराल कब देखेंगे, जब हम लोग 15 लॉन्गिट्यूड को पार कर जाएंगे, क्योंकि हर एक डिग्री पे एक लॉन्गिट्यूड है और 15 डिग्री पे एक घंटे का अंतर आ रहा है। अब ध्यान देना, पृथ्वी घूमती है वेस्ट टू ईस्ट इस तरीके से। अगर आप यहाँ पे हो, वर्तमान में यहाँ पे हो और एक लॉन्गिट्यूड मान लो ये 15 लॉन्गिट्यूड है बीच में और आप यहाँ पे आ गए, तो यहां से यहां तक कितना डिफरेंस है, 15 लॉन्गिट्यूड, यानी कि 15 डिग्री का डिफरेंस है। और 15 डिग्री में कितना अंतर आएगा, एक घंटे का अंतर आएगा, एक घंटे का। अगर यहाँ पे एक बज रहा है, एक पीएम हो रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे कितना बज रहा होगा, यहाँ पे उस टाइम बज रहा होगा 2 पीएम, ठीक है, क्योंकि एक घंटे का अंतर आएगा। अब आगे ही क्यों बढ़ा, क्योंकि पृथ्वी घूम रही है वेस्ट टू ईस्ट, यहां से यहां की तरफ घूम रही है। अगर आप ईस्ट की तरफ आ रहे हो तो एडवांस हो रहे हो, तो इसीलिए यहाँ पे एक बजा है तो यहाँ पे दो बजेगा। इसीलिए अगर आप लोग जो जीएमटी है, ग्रीनविच मीन टाइम है, उससे अगर आप ईस्ट वर्ड जाओगे, पूर्व की तरफ जाओगे, तो टाइम में एडवांस हो जाओगे, यानी कि टाइम में हमेशा आगे बढ़ोगे। ये जीएमटी है, इससे अगर आप पूर्व की तरफ आओगे तो टाइम में हमेशा आगे बढ़ोगे, और अगर पश्चिम की तरफ आओगे तो हमेशा टाइम में पीछे आओगे। यहाँ पे एक है तो 15 डिग्री पीछे जो भी लॉन्गिट्यूड होगी उसमें टाइम कितना हो रहा होगा, यहाँ पे 12 बज रहा होगा, ठीक है, 12 बज रहा होगा, समझ रहे, 12 AM हो रहा होगा यहाँ पे, तो एक घंटे पीछे आ जाओगे और यहाँ पे एक घंटे आगे चले जाओगे, समझ रहे हैं, ये अंतर होता है। हमारा भारत है यहाँ पे, भारत यहाँ पे है, इस यहाँ पे लाई करता है, और ग्रीनविच के आधार पर अगर आप भारत को देखोगे तो भारत क्या होगा, ग्रीनविच से टाइम में आगे होगा, और कितना आगे होगा, पांच घंटे तीस मिनट, साढ़े पांच घंटे हमारा भारत आगे है। ग्रीनविच के हिसाब से हमारा भारत साढ़े पांच घंटे आगे चलता है। और आगे क्यों चलता है, क्योंकि ग्रीनविच से ईस्ट में है, आगे की साइड है, और पृथ्वी वेस्ट से ईस्ट जाती है, तो ईस्ट की तरफ जाने में हम लोग टाइम में एडवांस होंगे, और हर 15 डिग्री में एक घंटा एडवांस होंगे, और हर एक डिग्री के बाद एक लॉन्गिट्यूड आती है, तो 15 डिग्री में कितनी लॉन्गिट्यूड आएंगी, 15 लॉन्गिट्यूड आ जाएंगी, ठीक है। तो ये था आपका टाइम के बारे में। चलो आगे बढ़ते हैं। हम लोग कहाँ तक पढ़ चुके थे, स्टैंडर्ड टाइम तक हो चुका था। एक्सट्रीम पॉइंट को देख लेते हैं, लास्ट क्लास के टॉपिक बचे हुए फिर इसको खत्म करते हैं आज का, ठीक है। चलो एक्सट्रीम पॉइंट्स, एक्सट्रीम पॉइंट्स कौन कौन से हो जाएंगे, यानी कि बिल्कुल कोने वाले बिंदु। सबसे एक्सट्रीम पूर्व में कौन है, पश्चिम में, उत्तर में, दक्षिण में कौन कौन है। सबसे पूर्व में क्या है हमारा? अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में एक गांव, एक जगह है जिसको बोलते हैं हम लोग किबिथू, K I B I T H U। तो भारत का पूर्व में सबसे एक्सट्रीम पॉइंट कौन सा हो जाएगा? किबिथू हो जाएगा। वेस्ट में कौन सा हो जाएगा? गुजरात। और गुजरात में भी सबसे एक्सट्रीम लेफ्ट में कौन सा हो जाएगा आपका? गुहार मोती, जी एम, गुहार मोती, जी एम। अगर आप नॉर्थ में देखोगे तो यहाँ क्या आएगा? लद्दाख, लद्दाख में सियाचिन, और यहीं पे क्या आपका इंदिरा कोल, इंदिरा कोल, ये सबसे नॉर्दर्न पॉइंट हो जाएगा। साउथ में आओगे तो यहाँ पे तमिलनाडु, यहाँ पे क्या जाएगा कन्याकुमारी, और कन्याकुमारी साउथ का सबसे एक्सट्रीम पॉइंट हो जाएगा। किबिथू, गुहार मोती, इंदिरा कोल और कन्याकुमारी। लेकिन अगर आप मेन लैंड की बात नहीं, पूरे के पूरे भारत की बात करते हो तो ग्रेट निकोबार, यहाँ पे निकोबार आइलैंड्स, निकोबार आइलैंड्स में सबसे नीचे का आइलैंड कौन सा? ग्रेट निकोबार। और ग्रेट निकोबार का सबसे सदर्न पॉइंट कौन सा हो जाएगा आपका? इंदिरा पॉइंट, आईपी। क्या हो जाएगा? इंदिरा पॉइंट। तो अगर पूरे के पूरे भारत की बात करोगे तो सदर्न पॉइंट इंदिरा पॉइंट, अगर मेन लैंड की बात करोगे तो सदर्न पॉइंट कौन सा कौन सा हो जाएगा? कन्याकुमारी हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला हेडिंग देखते हैं कौन सा, बॉर्डरिंग कंट्रीज, यानी कि वो कंट्रीज जो हमारे भारत से सीमा लगाती है, यहाँ से आपसे क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो कौन कौन सी कंट्री है, वैसे मैं आपको थियोरेटिकली बता सकता था, लेकिन यहाँ पे मैप लाने का मतलब यह है कि आप लोग देख करके समझ पाओगे कौन कौन सी कंट्रीज हैं। चलो देखते हैं कौन कौन सी कंट्रीज है। सबसे पहले यहाँ आ जाओ, बॉर्डरिंग कंट्रीज या पड़ोसी देश देख लेते हैं। देखो पड़ोसी देश और सीमावर्ती देश अलग अलग होते हैं। एक होता है पड़ोसी, एक होता है सीमावर्ती। पड़ोसी देश कौन सा होगा? भले उसकी सीमा हमसे लगे या ना लगे, वो क्या क्या रहेगा? पड़ोसी रहेगा। लेकिन सीमावर्ती कौन सा जो बिल्कुल टच करता है हमारे बॉर्डर को, वो रहेगा सीमावर्ती। चलो सबसे पहले यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे म्यांमार है, जो आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा, लेकिन यहाँ पे म्यांमार कंट्री है। उसके बाद यहाँ पे श्रीलंका, ठीक है, श्रीलंका जो कि गल्फ ऑफ मन्नार, मन्नार की खाड़ी से हमसे जुड़ी है। उसके बाद पाकिस्तान, फिर यहाँ पे अफगानिस्तान, उसके बाद चाइना, फिर यहाँ पे नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, यहाँ म्यांमार, ये सारे के सारे कंट्रीज हमारे पड़ोसी देश हैं। जो कि आपको यहाँ देखेंगे सबसे पहले म्यांमार, श्रीलंका, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, भूटान, बांग्लादेश, नेपाल और म्यांमार, ये सारी की सारी कंट्रीज हमारे बॉर्डरिंग कंट्रीज या पड़ोसी देश है। ये पूरा का पूरा सर्कल है यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से अगर आपसे पूछे कि पाकिस्तान कौन कौन से राज्य से भारत के सीमा लगाता है, तो पाकिस्तान कौन कौन से राज्य से लगाता है? राज्य बोल रहा हूँ, यूनियन टेरिटरीज नहीं। तो कौन कौन से राज्य से? एक पंजाब से और एक राजस्थान से और एक गुजरात से। तो पंजाब, राजस्थान और गुजरात, इन तीन से लगाता है कौन? पाकिस्तान हमारे भारत में सीमा। अगर यूटी की बात करें, यूनियन टेरिटरीज की भी बात करते हैं, तो इन तीन राज्यों के अलावा जम्मू कश्मीर और लद्दाख, इन दोनों से भी पाकिस्तान सीमा लगाता है।
ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, चाइना की बात करोगे तो चाइना कौन कौन से राज्यों से लगाता है? चाइना कहाँ कहाँ लगाता है? एक हिमाचल प्रदेश, एक उत्तराखंड हो जाएगा, उसके बाद यहाँ तो सिक्किम आ जाएगा, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। इन राज्यों से हमारे भारत की सीमा लगाता है। कौन कौन से राज्य? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उसके बाद सिक्किम, यहाँ पे सिक्किम और यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश, इन राज्यों से लगाता है। यूटीज की बात करेंगे तो लद्दाख से लगाता है, ठीक है। तो ये टोटल हमारे चाइना के लिए हो गया। उसके अलावा अगर आप म्यांमार की बात करोगे तो म्यांमार यहाँ पे है, तो म्यांमार कौन कौन से राज्यों से लगाता है? एक अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, इनसे लगाता है। नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश से लगाता है। उसके अलावा आप आओगे कहाँ पे? बांग्लादेश में। तो बांग्लादेश से कौन कौन से राज्य सीमा लगाते हैं? देखो बांग्लादेश के लिए मिटाना पड़ेगा मेरे को एक बार। देखो बांग्लादेश से कौन कौन से लगाते हैं? सबसे पहले वेस्ट बंगाल आपको दिखेगा, यहाँ पे वेस्ट बंगाल लगा रहा है, असम लगा रहा है, मेघालय लगाएगा यहाँ पे, उसके अलावा त्रिपुरा लगाएगा और यहाँ पे मिजोरम लगाएगा। तो ये ये जो राज्य है ये किससे लगाते हैं? हमारे बांग्लादेश से लगाते हैं सीमा, ठीक है। उसके अलावा कौन सा रहेगा? कोई भी नहीं रह गया, ये सारे के सारे हो गए। सिक्किम को अगर आप देखोगे यहाँ पे सिक्किम, तो सिक्किम के तीनों साइड से दूसरी कंट्रीज हैं। एक साइड से कौन सी है आपकी? नेपाल, एक तरफ से है चाइना या तिब्बत, एक तरफ से है भूटान। तो वह राज्य तो तीन साइड से दूसरे देशों से घिरा हुआ है हमारे देश में, वो कौन सा हो जाएगा आपका? सिक्किम। कहाँ से? नेपाल, चाइना और भूटान से घिरा हुआ है, ठीक है, ये हो जाएगा। और ऐसा देश जो तीनों साइड से हमारे देश से घिरा हुआ है वो कौन सा है, कौन सा रहेगा आपका? बांग्लादेश। वो तीनों साइड से हमारे देश से घिरा हुआ है। सबसे बड़ी बाउंड्री है ही किसकी? बांग्लादेश की है, चार हजार फोर जीरो नाइन समथिंग, ठीक है, चार हजार किलोमीटर लगभग, फोर जीरो नाइन समथिंग है, चार हजार किलोमीटर के आसपास है बांग्लादेश के साथ। सबसे कम किसके साथ है? अफगानिस्तान के साथ। अफगानिस्तान के साथ कितनी है आप लोग कमेंट में बताएंगे कि अफगानिस्तान से हमारा भारत कितनी सीमा लगाता है, ठीक है, ये हो जाएगा। सबसे कम अफगानिस्तान, सबसे ज्यादा बांग्लादेश। आगे बढ़ते हैं, अब बाउंड्री लाइंस है लास्ट में। बाउंड्री लाइंस इंडिया और पाकिस्तान के बीच की जो लाइन है उसको क्या बोलते हैं हम लोग? रेड क्लिफ लाइन बोलते हैं। इंडिया और चाइना के बीच मैकमोहन लाइन बोलते हैं, इंडिया चाइना के बीच जो लाइन है। इंडिया अफगानिस्तान के बीच जो लाइन है उसको क्या बोलते हैं हम लोग? डूरंड लाइन। इसको क्या बोलते हैं? पाक स्ट्रेट, जो कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में है। ये लाइन से आपके लिए क्वेश्चन बन सकते हैं, सिंपल सा है, ठीक है। ये सब कुछ था आज के इस लेक्चर में, जहां पे हम लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखे आपके लिए Indian Geography के जनरल इंट्रोडक्शन था यहाँ पे, ठीक है। अगले जो क्लास होगी वहां पे आपको मैं वो चीजें बताऊंगा जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, यहाँ से तो बनते ही हैं, इसके अलावा और टॉपिक्स को हम लोग देखेंगे आगे वाली क्लासेज में, और फिर आपको कुछ क्वेश्चंस भी कराऊंगा प्रैक्टिस के लिए, ताकि आपका एग्जाम और बेहतर हो, geography से कोई भी आपका सवाल ना छूटे, ये मैं कोशिश यहाँ से करता रहूंगा, ठीक है। अगर आपको ये सीरीज पसंद आ रही है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, SSCBee Telegram channel को भी, वाईटी चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेंगे ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो, ठीक है। ये सारे के सारे काम आपको करने हैं। कोई सुझाव आपका रहता है तो कमेंट सेक्शन में वहां पे डाल दो, उसको इंप्लीमेंट करके सुधार करने का ट्राई वहां पे जरूर करूंगा। तो ठीक है, ख्याल रखेंगे, पढ़ाई कीजिए, आपकी डेट्स भी आ चुकी हैं, एक महीने बाद आपका एग्जाम है लगभग, तो पढ़ाई करेंगे अच्छे से। उम्मीद करता हूँ यहाँ से आपके लिए जरूर हेल्प होगी ही होगी। चलो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ख्याल रखेंगे। Thank you all.